हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel HardHat Electronics में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं जो हमारे एलईडी बिल्ड वाले कंट्रोलर्स होते हैं, जैसे कि 40 पोर्ट हो गया, 24 पोर्ट हो गया, मतलब जिनके अंदर भी मेमोरी कार्ड लगता है, तो उन कंट्रोलरों का आप एलईडी बिल्ड से कैसे प्रोग्राम बना सकते हो, आज हम यही आपको बताने वाले हैं। ठीक है, तो मैं आपको कंट्रोलर्स पहले दिखा देता हूँ। तो ये हमारे कंट्रोलर्स हैं, ठीक है। इनमें से सबसे पहला कंट्रोलर है जो हमने सबसे पहले लॉन्च किया था, ये हमारा ये हमारा sz 2000 controller है। इस पे देखोगे तो यहाँ पे मेमोरी कार्ड लगता है और ये कंट्रोलर इस तरह दिखता है। आप सभी के पास ये कंट्रोलर है, ठीक है। तो इस कंट्रोलर का प्रोग्राम कैसे बनाना है ये हम आपको बताएंगे। उसके बाद जो कंट्रोलर है हमारा ये है, ठीक है। ये इस तरह कंट्रोलर दिखता है। इस कंट्रोलर का नाम डब्ल्यू जी टू थाउजेंड है। डब्ल्यू जी टू थाउजेंड मतलब कि ये आपका जो gate होते हैं, जैसे पाँच पार्ट के gate हो गए, छः पार्ट के, सात पार्ट के जो gate होते हैं, बारह चौबीस, आठ चौबीस, ठीक है। इधर देखोगे तो इधर अलग अलग पोर्ट बने हुए हैं, तो ये अलग अलग पोर्ट वाला कंट्रोलर है, पाँच पोर्ट आठ पोर्ट के gate का। इसके अंदर भी देखोगे तो यहाँ पे आपको मेमोरी कार्ड दिख जाता है, ठीक है। ये मेमोरी कार्ड लगा हुआ है आठ जी बी का। इसका भी led build software से प्रोग्राम बनता है, तो वो आज हम इसका बताने वाले हैं। उसके बाद जो कंट्रोलर आता है हमारा, ये है जो हमने अभी लॉन्च किया है कुछ दिन पहले, ये 24 पोर्ट का कंट्रोलर है। इसके अंदर कैसे प्रोग्राम बनाना है, इस पर देखोगे आप तो यहाँ पे इसमें भी मेमोरी कार्ड लगता है आठ जी बी का, तो इसका प्रोग्राम कैसे बनाना है ये भी हम आपको बताएंगे। इधर देखो तो पूरे 24 पोर्ट है इस पर। उसके बाद जो है हमारा कंट्रोलर, वो ये कंट्रोलर है, ये डब्ल्यू सिक्स थाउजेंड कंट्रोलर है, जो कि हमारा wifi Controller है 40 पोर्ट का। इधर देखोगे तो 20 पोर्ट है, इधर देखोगे तो 20 पोर्ट है, और ये एसी कंट्रोलर है, ठीक है। इस पे देखोगे तो इस पे भी यहाँ पे इस पे मेमोरी कार्ड लगता है यहाँ पे, तो आप भी इसका प्रोग्राम कैसे बना सकते हो, ये सारी चीज़ें आज हम आपको बताने वाले हैं। जो भी कंट्रोलर्स आप देखे हो तो ये सारे कंट्रोलर आप हमसे मंगवा सकते हो और अपने यहाँ पे इसको चला सकते हो। आज इसकी प्रोग्रामिंग पूरी हम आपको दिखाने वाले हैं बारी बारी से हर एक कंट्रोलर की, ठीक है। तो सबसे पहले जो हम कंट्रोलर दिखाने वाले हैं वो sz 2000 का दिखाने वाले हैं। ये 2000 पिक्सल का कंट्रोलर है। अब इसके अंदर दस बाई साठ हो गया, दस बाई एक सौ बीस हो गया, पचास बाई चालीस हो गया, है ना, पच्चीस बाई अस्सी हो गया, एस टाइप हो गया, जेड टाइप हो गया, सारे कैसे करने हैं वो चलिए हम आपको बताते हैं, ठीक। तो दोस्तों अब हम अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे आ जाते हैं। तो जो सबसे पहला कंट्रोलर है ये हमारा sz 2000 है, ठीक है। तो इसमें देख लो आप बहुत सारी साइजें चलती हैं, तो मैं फ़िलहाल आपको एक साइज़ का एग्जांपल लेके दिखाता हूँ जो है पचास बाई चालीस, दो हज़ार पिक्सल का है। ज़्यादातर लोगों का यही रहता है कि इसी साइज पे चलाना रहता है। तो सबसे पहले हम ये एच एल ई डी बिल्ड जो सॉफ्टवेयर है ये हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल है, आपको हम मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो वहाँ से जाके आप इस सॉफ्टवेयर को download कर सकते हो, ठीक है। यही सॉफ्टवेयर में बनने वाला। अब इस पर हम रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करते हैं।
और इसको यस कर देते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से सॉफ्टवेयर ओपन होगा। सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि यहाँ पे आना है सेटिंग में, सेटिंग सिंपल स्कल्प्ट में क्लिक करना है और यहाँ पे ये कंट्रोलर देख लो आप, S B S C select होना चाहिए, यहाँ पे वन सेलेक्ट होना चाहिए, आर जी बी और यहाँ पे वन, ये सारा चीज़ ऐसे ही सेलेक्ट होना चाहिए। यहाँ पे अट्ठाईस ग्यारह सेलेक्ट होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद हम अभी बनाने वाले हैं पचास बाई चालीस एस कनेक्शन का, ठीक है। तो विड्थ पे हम भर देते हैं यहाँ पे चालीस और हाइट पे भर देते हैं पचास, ठीक है। तो ये पचास बाई चालीस हो गया और हमारा एस कनेक्शन है, ठीक है। तो ये वाला कनेक्शन है एस कनेक्शन, तो ये हम कर सकते हैं। अगर आप राइट पे लगा रहे हो तो यहाँ पे टॉप राइट कर दोगे तो यहाँ से राइट वाला से स्टार्टिंग हो जाएगा, ठीक है। मैं टॉप लेफ्ट का ही बनाता हूँ, ठीक। और यहाँ पे मैं कर देता हूँ ओके। ओके करने पे आप देखोगे तो इस तरह का आपके सामने कुछ ग्रिड आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है सेटिंग स्कल्प्ट में और इस पर एक बार क्लिक कर देना है तो यहाँ पे देखोगे तो टोटल पिक्सल काउंट आ जाएगा। उसके बाद सेव पे क्लिक कर देना है, ठीक। बस इतना करना है और इसको कैंसिल कर देता हूँ मैं। अब यहाँ पे जो भी आपके पास डिज़ाइन है वो डिज़ाइन आप इसके अंदर डाल सकते हो, चाहे आपकी एस डब्ल्यू एफ हो, चाहे टोल हो, चाहे ए वी आई हो, कोई भी। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ फाइल पे जाना है, फाइल पे जाके यहाँ पे इंपोर्ट पे क्लिक करना है। इंपोर्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आ जाएगा, देखो कौन कौन सा फाइल ये सपोर्ट करता है। तो इसमें A V I, S W F, DAT, toll, बहुत सारे सारी फाइल हैं, वो सारी फाइल ये सपोर्ट करता है, ठीक है। तो मैं जहाँ पे मेरी डिज़ाइंस रखी हुई है मैं वहाँ पे आ जाता हूँ, ठीक है। मैं पचास बाई चालीस की कोई भी डिज़ाइन इसके अंदर सेलेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो आप, आपके पास जो भी डिज़ाइन बनी हुई है वो डिज़ाइन आप सेलेक्ट कर सकते हो। मैं इस पर अभी एस डब्ल्यू एफ वाली, ए वी आई वाली फाइल सेलेक्ट करता हूँ, ठीक। और वो यहाँ पे ये देखो तो ये इंपोर्ट होना शुरू हो गया, इसके अंदर फाइल इंपोर्ट हो जाएगा। जितनी भी फाइल आप चाहो उतनी फाइल इसके अंदर अपलोड कर सकते हो, क्योंकि इसके अंदर जो मेमोरी कार्ड लगता है वो आठ जी बी का मेमोरी कार्ड लगता है, तो उसमें बहुत सारे डिज़ाइंस आ जाएंगी, ठीक है। अब ये देखिए ये फाइल इसके अंदर आ गई। अब मैं दिखाऊं तो यहाँ पे देखो तो बारह सौ फ्रेम आ गया है। अब मैं प्ले करके देखूं तो यहाँ पे ये देखो डिज़ाइन चल रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से आप कोई भी डिज़ाइन इंपोर्ट कर सकते हो, जो भी डिज़ाइन आप चाहो वो डिज़ाइन इसके अंदर इंपोर्ट कर सकते हो। अब मैं बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा क्योंकि मेरे को सारे कंट्रोलरों का बताना है, तो इसलिए अब मैं ज़्यादा फाइल नहीं इंपोर्ट कर रहा हूँ, ठीक है। इसी हिसाब से आप यहाँ से फाइल जाके जो भी फाइल चाहो इंपोर्ट पे जाओ और दूसरी फाइल यहाँ से फिर से इंपोर्ट कर सकते हो। जैसे मैं ये इंपोर्ट कर देता हूँ तो दूसरी फाइल भी यहाँ से इंपोर्ट होने लगेगी। मतलब इस पर जितने चाहो उतनी आप रिकॉर्ड कर सकते हो, ठीक है। इसके अंदर कोई ऐसा नहीं है जैसे जिनिक्स में होता है कि रिकॉर्ड होते रहता है, आप पाउस नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते। इस पर ऐसा नहीं है, बारी बारी से बस रिकॉर्ड करते जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
अब ये सारा फाइल इसके अंदर आ गया। देखो ये पहले वाली डिज़ाइन है, ये जो मैंने बाद में की है वो डिज़ाइन है, मतलब सारी डिज़ाइन इसके अंदर आ गई। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसको एक्सपोर्ट कैसे करना है। तो उसके लिए आपको फाइल पे जाना है और फाइल पे जाके यहाँ पे आउटपुट कंट्रोलर डेटा पे क्लिक करना है, ठीक है। अब कितने फ्रेम से कितने फ्रेम तक आप फाइल डालना चाहते हो वो फाइल इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हो। यहाँ पे ओके कर दो। अब ये पूछता है कि कहाँ पे फाइल को सेव करना है, तो मैं भी डेस्कटॉप पे सेव कर देता हूँ, न्यू फोल्डर करता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ पचास इंटू चालीस एस एस टाइप टेस्ट, ठीक है। ये फोल्डर का नाम है, कुछ भी नाम आप रख सकते हो। अब उसके बाद उसके अंदर हमको ये फाइल सेव करनी है, तो फाइल देखोगे आप तो भी एच सी एक्स नाम से है, कोई भी नाम आप रख सकते हो, मैं यही नाम रहने देता हूँ, नाम से कोई फर्क नहीं पड़ता, जो भी नाम चाहो वो नाम रख सकते हो, ठीक है। अभी अब जब एक्सपोर्ट होगा तो यहाँ पे लिख जाएगा कि कंट्रोल डाटा एक्सपोर्ट सक्सेसफुल। ये देखो यहाँ पे आउटपुट फाइल फिनिश्ड, ठीक है, ये लिख गया, मतलब इसके कंट्रोलर के अंदर वहाँ पे मतलब फोल्डर के अंदर ये फाइल चली गई, ठीक है। अब मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। अब देखो ये मैं एक और फाइल बना के दिखाता हूँ, इसका फ़ायदा भी बताता हूँ क्या है, ठीक है। मैं पहले इंपोर्ट पे जाता हूँ और यहाँ पे जहाँ पे मेरी डिज़ाइन रखी हुई है वो डिज़ाइन सेलेक्ट कर लेता हूँ, मान लो ये वाली डिज़ाइन सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, और इसको भी इंपोर्ट कर देता हूँ, ठीक। अब यहाँ देखो ये फाइल इंपोर्ट हो गई, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, ये प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। ये देखो डिज़ाइन, ठीक है। अब मैं इसको भी एक्सपोर्ट करता हूँ, तो ये मैं एक्सपोर्ट कर देता हूँ, उसी फोल्डर में मैं एक्सपोर्ट करता हूँ। डेस्कटॉप के अंदर मैंने वो फोल्डर बनाया था फिफ्टीन टू फोर्टी के नाम से, तो ये देखो मैं उसको वहीं पे जाता हूँ, ये ठीक है। ये फाइल पहले वाली थी, अब मैं यहाँ पे इसको टू कर देता हूँ, ठीक है, इसको सेव कर देता हूँ। ये देखो आउटपुट फिनिश्ड आ गया। अब मैं फोल्डर पे ले चलता हूँ, यहाँ पे वो फोल्डर है, ये है, ठीक है। इस पर आप देखो तो दो फाइल बना हुआ है। अब इससे फ़ायदा ये होगा कि ये वाली फाइल पहले चलेगी, उसके बाद जब ये फाइल पूरी चल चुकेगी आपकी पिक्सल में तो उसके बाद नाम आएगा, नाम आने के बाद फिर ये वाली फाइल चलेगी, फिर इसके बाद नाम आएगा, फिर पहली वाली फाइल चलेगी। मतलब जितनी आप मल्टीपल फाइल बनाओगे उतना बार नाम बीच बीच में बीच बीच में नाम आता रहेगा, ठीक है। तो अगर आपको जल्दी जल्दी नाम चाहिए तो बहुत सारी फाइल बनाओ, अगर आपको एक बार नाम चाहिए फिर पूरा डिजाइन चलने के बाद नाम चाहिए तो आप एक ही फाइल खूब लंबी सी बना दो तो आपका एक ही बार नाम आएगा, ठीक है। तो ये आपके हाथ में है, कितनी भी बार नाम चला सकते हो, ठीक। अब ये देखो फाइल तो बन गई, अब आपको कार्ड के अंदर डालना कैसे है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। आपको ऐसे ही कार्ड के अंदर डाल दोगे तो कुछ भी नहीं चलेगा। तो मैं आपको एक सैंपल फाइल दिखाता हूँ कि मान लो जैसे आप कंट्रोलर जब हमसे खरीदोगे तो उस कंट्रोलर के अंदर इस तरह का फाइल डला हुआ होगा, ठीक है।
मैं आपको अभी कोई भी एक साइज दिखा देता हूँ। जैसे मान लो पचास बाई चालीस एस टाइप का मान लो आप कंट्रोलर खरीदोगे तो आपको उसके अंदर, ठीक है, जो आपको कार्ड मिलेगा उस कार्ड के अंदर आपको इतनी फाइल दिख रही होंगी, ठीक है, B G data name T G R G B, ठीक है, इतनी नाम की फाइल आपको पहले से दिख रही होंगी कार्ड के अंदर। जब आप कार्ड देखोगे तो उसके अंदर ये सारी दिख रही हैं। तो आप जब नई फाइल बनाओगे तो वो भी कार्ड के अंदर आपको ऐसे करके ही डालना है, ठीक है। कैसे डालना है, तो मान लो इस तरह की आपके पास फाइल आ जाएगी, तो सबसे पहले राइट क्लिक करना है, यहाँ न्यू पे जाना है, यहाँ फोल्डर पे क्लिक करना है और यहाँ पे डाटा नाम का एक फोल्डर क्रिएट करना है, ठीक है, वो भी स्मॉल लेटर में, ऐसा कैपिटल लेटर में नहीं करना है, ठीक। यहाँ पे मैं डाटा नाम से फोल्डर क्रिएट करता हूँ और उसके अंदर इसको फाइल को डाल देना है, ठीक है। अब डाटा के अंदर ये आ गया। और उसके बाद दूसरा चीज़ क्या है कि आपको बतानी है कि आपका कितना पिक्सल चल रहा है, तो उसके लिए एक फाइल रहता है, इसके अंदर देखोगे ये आरजीबी के नाम से, ठीक है। इसको कॉपी कर लेता हूँ मैं और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक। ये कोई ऐसा वो नहीं है, आप यहाँ पे राइट क्लिक करके न्यू पे जाके यहाँ पे टेक्स्ट डॉक्यूमेंट क्लिक करके यहाँ पे आरजीबी नाम से टेक्स्ट क्रिएट कर सकते हो खुद भी। मैंने अभी जो कॉपी पेस्ट किया है तो आप अपने से भी क्रिएट कर सकते हो, ठीक। अब इसके अंदर डालना क्या है, अब इसके अंदर डालना क्या है, तो देखोगे दो हज़ार कॉमा दो हज़ार लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि कितनी टोटल पिक्सल का आप प्रोग्राम बनाने वाले हो। जैसे मान लीजिए मैं पचास बाई चालीस का बनाया हूँ तो दो हज़ार पिक्सल हुआ। अगर मान लो आप दस बाई एक सौ बीस का बनाते हो तो यहाँ पे दो हज़ार की जगह आप लिखोगे बारह सौ, क्योंकि दस बाई एक सौ बीस बारह सौ होता है, तो आप यहाँ पे बारह सौ लिखोगे, ठीक है। और ये बगल वाले में आप हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार जो बनो वो लिख दो, इससे ज़्यादा कोई मतलब है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा दो हज़ार पड़ा रहने दो। मतलब आपको जो पहला वाला चीज़ है वो है कितनी नंबर ऑफ पिक्सल चला रहे हो, ठीक है। तो दोनों का लंबाई गुणे चौड़ाई का प्रोग्राम आप जितना का बना रहे हो वो वहाँ पे लिखना है और दो हज़ार से ज़्यादा का नहीं बनाना है, क्योंकि दो हज़ार पिक्सल ही सपोर्ट करता है, ठीक। आपको समझ में आ गया। जैसे मान लीजिए आप मान लीजिए पच्चीस बाई चालीस का प्रोग्राम बनाए हो तो आपको यहाँ पे पच्चीस इंटू चालीस एक हज़ार होता है, तो आपको यहाँ पे एक हज़ार भरना है, ठीक है। एक हज़ार कॉमा फिर दो हज़ार लिखा रहने दो फिर कॉमा, ठीक। तो ये दो फाइल आपके पास होनी ज़रूरी है, जब आप कार्ड के अंदर डालो तो ये दोनों फाइल कार्ड के अंदर होनी ज़रूरी है, तभी आपका प्रोग्राम चलेगा, ठीक है। तो ये एज इट इज़ कॉपी कर लो दोनों को और कार्ड पे जाओ और कार्ड के अंदर पेस्ट कर दो, ठीक। बस इतने सा करने से आपका इस sz 2000 का प्रोग्राम बन जाएगा। काफ़ी सिंपल प्रोग्राम बनाने का प्रोसेस है। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि ये जो 24 पोर्ट हमारा पैरेलल कंट्रोलर है इसका प्रोग्राम कैसे बनाना है, ठीक है। इसका वीडियो अभी आपने देखा होगा जो हमने ये वाला डाला था। तो ये जो है पच्चीस इंटू वो चौबीस इंटू सौ इंटू चौबीस और पचास इंटू चौबीस दोनों चलाता है, तो उसका प्रोग्राम कैसे बनाना है ये मैं आपको बताता हूँ, ठीक। तो सेम वही प्रोसेस है, आप आ जाओ एलईडी बिल्ड में। एलईडी बिल्ड में आने के बाद यहाँ पे सेटिंग पे जाओ, सेटिंग पे जाके सिंपल स्कल्प्ट में जाओ, ठीक है। और यहाँ पे आपको विड्थ में सेलेक्ट कर देना है चौबीस और हाइट में सेलेक्ट कर देना है जितना पचास बाई चौबीस करना चाहो तो पचास बाई चौबीस, सौ बाई चौबीस करना चाहो तो सौ बाई चौबीस, ठीक है। तो मैं अभी पचास बाई चौबीस से सेलेक्ट करता हूँ, ठीक।
उसके बाद जब आप ये बनाओ तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि ये जो ऑप्शन मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पे S B S C select होना चाहिए, यहाँ पे वन सेलेक्ट होना चाहिए, यहाँ पे आर जी बी सेलेक्ट होना चाहिए, यहाँ पे वन सेलेक्ट होना चाहिए और यहाँ पे ये डब्ल्यू एस अट्ठाईस ग्यारह वाला ऑप्शन सेलेक्ट होना चाहिए, ठीक है। अब उसके बाद जब हम पैरेलल का, कभी भी पैरेलल का प्रोग्राम बनाते हैं तो यहाँ पे ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। ये जो है जेड कनेक्शन का सिंबल है, तो हमेशा पैरेलल में जेड कनेक्शन का ही ऑप्शन सेलेक्ट करना है, ठीक। उसके बाद मैं ओके कर देता हूँ, ठीक है। ये मैं पहले वाला है तो इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे अब उसके बाद ये वाले ऑप्शन पे आता हूँ सेटिंग स्कल्प्ट में, ठीक है। उस पर आऊँगा तो इधर लेआउट आ जाएगा जो हमने अभी बनाया है। तो इस पर देखोगे तो ये जेड कनेक्शन है, नीचे से वायर ऊपर गया है, ये पिक्सल का काउंट है, ठीक है। पिक्सल का काउंट पे आप देखो तो टोटल कितनी पिक्सल का आप प्रोग्राम बनाने वाले हो, तो ये है आपका बारह सौ पिक्सल का, ठीक है। बारह सौ पिक्सल का आप प्रोग्राम बना रहे हो। अब यहाँ पे आना है, इस पर एक बार क्लिक करना है तो यहाँ पे बारह सौ लिखा हुआ आ जाएगा और इसको सेव कर देना है, ठीक है। सेव करने के बाद इसको मैं कैंसिल कर देता हूँ, ठीक है। अरे दो बार कैंसिल हो गया, इसको फिर से मैं राइट क्लिक करता हूँ। जो पिछला रहेगा वो यहाँ पे सेव रहता है, तो आप जब खोलोगे तो ये देखोगे चौबीस इंटू पचासी आएगा। ये देखो मैं एक बार यहाँ से जाके चेक कर लेता हूँ, तो ये देखो यहाँ पे बारह सौ लिखा हुआ है, ठीक है। अभी मैं इसको कैंसिल करता हूँ। अब यहाँ पे मैं फिर से डिज़ाइन इंपोर्ट करता हूँ। इंपोर्ट पे जाके आप कोई भी एस जो भी आपके पास है, S W F, G I F कोई भी है तो वो आप सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अब मैं यहाँ पे चौबीस पोर्ट का मैंने पहले से बना रखा था डिज़ाइन, तो वो मैं सेलेक्ट कर देता हूँ। ये हमारी ए वी आई फाइल की डिज़ाइन है, तो वो डिज़ाइन मैं यहाँ से इंपोर्ट कर देता हूँ। मैंने पहले भी बताया कि आप चाहो तो एक बड़ी फ़ाइल इंपोर्ट कर सकते हो, मतलब जिसके अंदर पूरा आधे घंटे एक घंटे का प्रोग्राम रहे, और चाहो तो आप कई सारे प्रोग्राम की फाइल बना सकते हो जिससे बीच बीच में नाम आने का गैप रहे, ठीक है। आप जितनी देर में चाहो उतनी देर में नाम आ सकता है आपका। अगर आप चाहो तो दो प्रोग्राम में नाम आए तो छोटी छोटी फाइल बनाओ। तो मैं एक फ़ाइल ये इंपोर्ट करके आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए फ़ाइल यहाँ इंपोर्ट हो रही है, इधर शो भी कर रहा है। तो आप S W F, toll, A V I कोई सी भी फाइल इसके अंदर इंपोर्ट कर सकते हो। काफ़ी सिंपल है इसका प्रोग्राम बनाना, कुछ भी आपको करना ही नहीं है इसके अंदर। जो जो मैं प्रोसेस बता रहा हूँ वो फॉलो करते जाओ तो आप काफ़ी आसानी से प्रोग्राम बना सकते हो, ठीक है। ये काफ़ी लंबे फ्रेम की फाइल है, अभी देखना आप कितने फ्रेम आते हैं इसके अंदर। ये देखिए पूरी फाइल आ गई। अब ये चार हज़ार दो सौ दस फ्रेम की फाइल है, ठीक है। मैं इसको प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखो ये इस टाइप की इसके अंदर डिज़ाइन डली हुई है, ठीक है। इसको मैं ऐसे स्क्रॉल करके आपको दिखा देता हूँ, तो काफ़ी बढ़िया बढ़िया डिज़ाइन डली हुई है। तो इस ट्वेंटी फोर पोर्ट के अंदर बहुत सारे डिज़ाइंस आप डाल सकते हो, ठीक है। ये देखो डिज़ाइंस, ठीक। अब ये जो है ये आ गई इसके अंदर। अब यहाँ फाइल पे जाना है, कंट्रोल आउटपुट पे जाना है, यहाँ पे फर्स्ट और लास्ट करना है, और यहाँ पे डेस्कटॉप के अंदर ही मैं सेव करता हूँ। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि फिफ्टी इंटू ट्वेंटी फोर, अब ये है ट्वेंटी फोर पोर्ट का, ट्वेंटी फोर पोर्ट टेस्ट, ठीक है। अब मैं ये फोल्डर ओपन करता हूँ, फाइल का नाम कुछ भी रख सकते हो आप, ये मैं सेव कर देता हूँ, ठीक है। अभी यहाँ पे देखोगे तो आउटपुट फिनिश, फाइल फिनिश, ठीक है। अब ये मैं यहाँ पे इसको मिनिमाइज़ करता हूँ और यहाँ पे ये देखो ये आ गया। अब सेम प्रोसेस वही है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है, यहाँ पे फाइल पे जाना है और यहाँ पे फोल्डर पे जाना है और एक डी ए टी ए डाटा नाम का फोल्डर क्रिएट करना है और उसके अंदर ये फाइल डाल देनी है, ठीक। आपकी जितनी भी फाइल हो वो सारी फाइल इस डाटा फोल्डर के अंदर डाल देनी है। और उसके बाद एक फाइल और रहेगी जो बताएगी कि कितने पोर्ट का कंट्रोलर है, कितने पोर्ट का आपने प्रोग्राम बनाया है, ठीक है। तो उसके लिए वो फाइल जो है वो मैं आपको एक दिखा देता हूँ। तो ये देखिए, ये आर जी बी नाम से फाइल है, इसको मैं कॉपी करता हूँ और इधर पेस्ट कर देता हूँ, ठीक। अब मैं इसको खोलता हूँ तो सेम प्रोसेस वही है कि आपकी टोटल कितनी एलईडी है, ठीक है, आपकी कितनी टोटल एलईडी है ये यहाँ पे भरना है। अभी जैसे मैंने पचास बाई चौबीस का बनाया तो बारह सौ एल ई डी हुआ, तो यहाँ पे मैं बारह सौ रखता हूँ और कॉमा थर्टी है, फिफ्टी है, ट्वेंटी फाइव, जो भी आपको रखना हो यहाँ पे रख सकते हो, बगल वाले से ज़्यादा मतलब नहीं रहता, ठीक है। तो सबसे जो पहला वाला है यही ऑप्शन मेन है, लंबाई गुणे चौड़ाई कितनी है। मान लो आप चौबीस इंटू सौ का प्रोग्राम बना रहे हो तो चौबीस सौ यहाँ पे भरना है, ठीक है। अब एक चीज़ और आपको ध्यान रखना है कि जो मैंने पिछला वाला बताया था एस जेड का, उसमें जो आर जी बी था वो कैपिटल लेटर में था, इसमें जो आर जी बी है वो स्मॉल लेटर में है। जितने भी आपके पैरेलल कंट्रोलर हैं, जैसे अभी 40 पोर्ट देखोगे तो उसमें भी स्मॉल लेटर में ही आर जी बी रहेगा, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब ये दोनों फाइल कॉपी करनी है और कार्ड के अंदर डाल देनी है, बस इतने से आपका प्रोग्राम जो है वो चलने लगेगा, जो प्रोग्राम जो डिज़ाइन आपने अभी ये बनाई है, ठीक है। काफ़ी आसान है इसका भी, आसानी से आप प्रोग्राम बना के कार्ड के अंदर डाल सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों अब तीसरे नंबर पे ये कंट्रोलर आता है हमारा डब्लू सिक्स थाउजेंड, जो कि आपका S type, Z type, parallel type तीनों टाइप चलाता है और आठ जी बी का इसके अंदर मेमोरी कार्ड लगता है। तो ये कंट्रोलर आपको कैसे इसके अंदर प्रोग्राम बनाना है, आपके पास ये वाला कंट्रोलर हो चाहे ये वाला कंट्रोलर हो, दोनों कंट्रोलर का सेम प्रोसेस है प्रोग्राम बनाने का। तो मैं वो आपको प्रोग्राम बना के दिखाता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे एल ई डी बिल्ड पे आ जाना है। ये वही L E D build software है, इसको मैं यहाँ पे अभी डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ सिंपल स्कल्प्ट में चले जाते हैं। मैं थोड़ा सा आपको थ्योरी इसका बता देता हूँ। मान लीजिए आप प्रोग्राम बनाना चाहते हो कि आपका जो है पचास बाई चालीस का चले, ठीक है। अब पचास बाई चालीस होता है आपका दो हज़ार पिक्सल, और आप चाहते हो कि आपको दो पोर्ट में ही चलाना है, ठीक है, एक एक हज़ार करके एस टाइप में, तो आप एस टाइप का प्रोग्राम बनाओ। और अगर आप चाहते हो कि आपको पूरे चालीस पोर्ट में चलाना है तो आप जो है ये जेड टाइप का प्रोग्राम बनाओ, ठीक है। जेड टाइप में क्या होगा कि आपका एक पोर्ट में एक पिक्सल चलेगा, और आप अगर चाहते हो कि आप एक पोर्ट में एक हज़ार चलाओ वो भी जेड टाइप में, तो भी आपको जेड टाइप में ही बनाना पड़ेगा। और वो जो बाद में सेटिंग होती है कि कितने पिक्सल चलाने हैं एक पोर्ट में, वो आर जी बी वाली फाइल में आपको डालने हैं, ठीक है।
इसका मतलब आपको जब भी पैरेलल के लिए बनाना हो प्रोग्राम तो भी आपको जेड टाइप में बनाना पड़ेगा, और जेड टाइप का जब आप प्रोग्राम चलाने वाले हो तब तो जेड टाइप में बनाना ही पड़ेगा, ठीक है। और जब आपको एस टाइप में बनाना हो तो एस टाइप के लिए ये यहाँ से बनाना है। तो मैं अभी फ़िलहाल आपको पचास बाई चालीस जेड टाइप का प्रोग्राम बना के दिखाता हूँ। जेड टाइप मतलब पैरेलल टाइप का। ज़्यादातर लोग फोर्टी पोर्ट इसीलिए खरीदते हैं क्योंकि उनको एक पोर्ट में एक एलईडी चलाना रहता है, ठीक है। तो अभी मैं आपको ये चालीस पोर्ट का प्रोग्राम बना के दिखाता हूँ। तो उसके लिए आपको ये जेड टाइप ऑप्शन सेलेक्ट करना है, विड्थ में यहाँ पे चालीस भरना है और हाइट में पचास भरा ही हुआ है, ठीक है। ये सारे ऑप्शन देख लीजिए आप, ऊपर वाले S B S C one R G B और ये यहाँ पे अट्ठाईस ग्यारह अट्ठाईस बारह, ये सारा ऐसे ही सेलेक्ट होना चाहिए, ठीक है। अब मैं ओके पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आता हूँ और इस पर एक बार क्लिक करता हूँ तो यहाँ देखोगे दो हज़ार आ गया और इसको सेव कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे फाइल पे आता हूँ और इंपोर्ट पे जाता हूँ और जो भी आपको डिज़ाइन डालनी है यहाँ पे आता हूँ मैं, आपकी जो भी डिज़ाइन है वो डिज़ाइन आप डाल सकते हो। मैं अभी आपको एक डिज़ाइन और डाल के दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये फाइल इंपोर्ट हो रहा है, देखिए अभी इंपोर्ट हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए सत्रह हज़ार फ्रेम का डिज़ाइन इसके अंदर आ गया, सत्रह सौ फ्रेम का, ठीक। अब यहाँ पे मैं प्ले करके आपको दिखाता हूँ, तो ये डिज़ाइन आप देख लीजिए। तो इस तरह से आप डिज़ाइन जो भी है आपके पास S W F, A B I, toll कुछ भी है तो वो सारा इसके अंदर डाल सकते हो, ठीक है। अब मैं सीधे एक्सपोर्ट करके दिखाता हूँ। यहाँ पे कंट्रोल आउटपुट पे जाना है, यहाँ से पूरा फ्रेम का एक्सपोर्ट कर देना है और यहाँ डेस्कटॉप पे आना है। यहाँ पे एक नया फोल्डर बना देता हूँ मैं, फोर्टी पोर्ट टेस्ट के नाम से, किसी भी नाम से आप फोल्डर बना सकते हो, इस फोल्डर से कोई मतलब नहीं है। और यहाँ पे ये फाइल है, इसको आउटपुट कर देता हूँ। तो ये देखो आउटपुट फाइल फिनिश्ड, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आता हूँ, ये देखो फोर्टी पोर्ट, ये नहीं है, ये फोर्टी पोर्ट टेस्ट, ठीक है। अब मैं सबसे पहले राइट क्लिक करता हूँ, न्यू पे जाता हूँ, यहाँ पे फोल्डर पे डाटा नाम का एक फोल्डर क्रिएट करता हूँ और उसके अंदर ये फाइल ऐसे डाल देता हूँ, ठीक। अब ये डाटा के अंदर चली गई। अब उसके बाद सेम वही आरजीबी नाम का आपको एक यहाँ पे फाइल चाहिए होगा। अगर वो फाइल आपको क्रिएट करनी है तो यहाँ पे न्यू पे जाओ, फोल्डर पे जाओ और ये, ये डॉक्यूमेंट पे अब यहाँ पे आर इस नाम से आपको फाइल क्रिएट करनी है, ठीक है। अब इसके अंदर आपको लिखना क्या है ये मैं बता देता हूँ। जब भी आप 40 पोर्ट का कंट्रोलर खरीदोगे तो आपको उसके साथ जो फाइल पहले से डली रहेगी वो इस तरह की मिलेगी। मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ, ठीक है। इस तरह से आपको फाइल मिलेगी, उसके अंदर जो आरजीबी रहेगा वो इस तरह से उसके अंदर लिखा रहेगा, ठीक है। नंबर ऑफ पोर्ट में 40 और एलईडी पर पोर्ट में 50। इसको मैं भी कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। अब इसका थोड़ा सा मतलब समझ लेते हो, आपको समझा देता हूँ। मान लो आप एस टाइप चलाना चाहते हो और दो ही पोर्ट में चलाना चाहते हो, ठीक है। आपने एस टाइप का प्रोग्राम बनाया है और दो ही पोर्ट में चलाना चाहते हो, तो आपको यहाँ पे लिखना है नंबर ऑफ पोर्ट में दो लिखना है, ठीक है। ये केवल दो ही पोर्ट चला रहे हो आप। और एलईडी पर पोर्ट में जब आप 2000 पिक्सल का बना रहे हो और दो पोर्ट इस्तेमाल करोगे तो इसका मतलब एक पोर्ट में 1000 एलईडी चलाओगे, तो आप इस तरह से एक पोर्ट में 1000 करके दो पोर्ट इस्तेमाल कर सकते हो। अब मान लो अगर आप 6000 पिक्सल का प्रोग्राम बनाते हो, ठीक है, और 6000 पिक्सल को कैसे यूज़ करना है, तो यहाँ पे नंबर ऑफ पोर्ट में 6 कर दो और एलईडी पर पोर्ट में 1000 कर दो, तो टोटल 6000 का इस पर प्रोग्राम चल जाएगा। लेकिन डिज़ाइन 6000 पिक्सल की बनाई होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि प्रोग्राम बनाओ पचास बाई चालीस का और यहाँ पे भर दो छः और एक हज़ार कर दो तो फिर उल्टा पुल्टा चलेगा, वो समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो अभी हमने जो प्रोग्राम बनाना बनाया है वो 40 पोर्ट का बनाया है और जेड कनेक्शन में बनाया है और पैरेलल के लिए बनाया है। तो यहाँ पे इस पर नंबर ऑफ पोर्ट में 40 करना है और एलईडी पर पोर्ट में, मतलब एक पोर्ट में कितनी एलईडी चला रहे हो, तो हम एक पोर्ट में 50 एलईडी चला रहे हैं, ये भरना है, ठीक है। उसके बाद इसको सेव कर लेता हूँ। काफ़ी सिंपल है ये लिखा हुआ, तो आप आसानी से समझ जाओ। और ये दोनों फाइल कॉपी करके कार्ड के अंदर सिंपल डाल देना है। इतना करने से आपके कार्ड के अंदर प्रोग्राम जो डालोगे आप वो चलने लगेगा, ठीक है। इतनी आसानी से मैंने आपको समझा दिया कि कैसे 40 पोर्ट का प्रोग्राम बनाना है। अब दोस्तों अब दोस्तों मैं gate पे आता हूँ। जो डब्लू जी टू थाउजेंड का gate का कंट्रोलर है वो इस तरह से दिखता है, 8 पोर्ट का gate रहता है। मैं थोड़ा सा पहले लेआउट दिखा देता हूँ जो आपको आज बताने वाला हूँ, ठीक है। तो ये देखो, मान लो आपका gate इस तरह से है, इसमें 1 2 3 4 और 5, 5 पार्ट है टोटल, ठीक है। और एक पार्ट जो है वो बारह बाई चौबीस एल ई डी का है, मतलब एक लाइन में बारह एल ई डी और टोटल 24 लाइन, ठीक है। तो इस तरह से आपका gate है। तो एक चीज़ सबसे पहले आपको ध्यान रखनी है कि जब इस तरह से आपका gate होता है तो उसकी मैक्सिमम लंबाई और मैक्सिमम चौड़ाई कितनी हो सकती है। तो आपको गिनती कैसे करनी है, तो ये जो हो गया इधर नीचे से गिनती शुरू करो, तो ये हो गया 24, ठीक है। उसके बाद ये हो गया 12 और उसके बाद ये हो गया 12। तो जो gate की हमारी टोटल ऊंचाई है वो फीट में नहीं, मैं पिक्सल में बता रहा हूँ। तो 12 एलईडी इसका, 12 एलईडी इसका और 24 एलईडी इसका।
तो ये मतलब हो गया अड़तालीस एलईडी। तो इस gate की जो लंबाई है मैक्सिमम वो अड़तालीस हो गई। अब चौड़ाई जो है वो मैक्सिमम इधर से गिन लेते हैं, तो ये चौबीस और ये चौबीस, तो ये भी अड़तालीस हो गया। तो मतलब जो हमारा gate बनेगा वो अड़तालीस बाई अड़तालीस का gate बनेगा, ठीक है। ये फिट में नहीं है, ये पिक्सल का काउंट में है, एकदम आसानी से समझाने का कोशिश कर रहा हूँ आपको, ठीक है। और एक बार और ध्यान रखना कि आप जो है स्टार्टिंग किधर से कर रहे हो। मैं स्टार्टिंग इधर से कर रहा हूँ, आप चाहो तो जहाँ से चाहो वहाँ से स्टार्टिंग कर सकते हो, लेकिन उसी तरह से आपको प्रोग्राम भी बनाना पड़ेगा। जिस तरह से आप फील्ड पे स्टार्ट करोगे gate का कनेक्शन देना, उसी तरह से आपको प्रोग्राम में भी कनेक्शन करना पड़ेगा, तभी आपका सेम टू सेम वैसा ही डिजाइन चलेगा जैसा आप चाहते हो, ठीक है। तो आप आ जाओ led build software में, मैं ये पुराना डिज़ाइन डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे सेटिंग पे आता हूँ, सिंपल सेटिंग स्कल्प्ट में आता हूँ, ठीक है। अब उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे मैक्सिमम लंबाई और मैक्सिमम चौड़ाई भरनी है कि आपके gate की मैक्सिमम लंबाई और मैक्सिमम चौड़ाई कितनी है। तो मैंने अभी गिनी है अड़तालीस बाई अड़तालीस है, ठीक है। आपका मान लीजिए सोलह बाई बत्तीस का एक gate होता है, मैं थोड़ा सा और समझा देता हूँ दूसरा एग्जाम्पल लेके। मान लीजिए आपका इसकी जगह सोलह बाई बत्तीस होता है, तो ये जो होगा सोलह होगा और ये बत्तीस होगा। तो आप अगर उसकी टोटल लंबाई गिनोगे तो बत्तीस इस वाले का हो जाएगा, क्योंकि सोलह बत्तीस रहेगा तो बत्तीस ये हो जाएगा, सोलह ये हो जाएगा, सोलह ये हो जाएगा। तो मतलब आपका जो gate का लंबाई होगा वो चौंसठ होगा, और जब चौड़ाई की बात आएगी तो बत्तीस ये होगा और बत्तीस ये होगा, तो चौंसठ ये हो जाएगा। तो चौंसठ बाई चौंसठ का gate रहेगा। तो आप जब यहाँ पे बनाना शुरू करोगे तो यहाँ पे आपके चौंसठ बाई चौंसठ भरना रहेगा, जब आपका सोलह बत्तीस रहेगा तो, ठीक है। और उसके बाद ये वायरिंग कोई भी सेलेक्ट कर लो, वायरिंग क्योंकि हमको डिलीट करके नया अपना लेआउट बनाना पड़ेगा, तो ये अभी कुछ भी सेलेक्ट रहने देता हूँ, इससे कोई मतलब नहीं है। मेन चीज़ ये है कि ये जो ऑप्शन है ये यही रहने चाहिए, ठीक है। अब उसके बाद ओके करता हूँ तो यहाँ पे देखो तो ये आ गया, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आता हूँ ये सिटिंग स्कल्प्ट में, और यहाँ पे ये इस तरह से आ जाता है। अब मैं डिलीट पे क्लिक करता हूँ और मैं ये पूरा डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। अभी देखो तो ये पूरा डिलीट हो गया। अब मेन ध्यान देने वाली बात यह है कि जहाँ से आप पहला वाला पॉइंट शुरू करोगे बनाना, वही पहला पोर्ट होगा। तो अगर आपका जो gate या कनेक्शन है वो ये यहाँ से पहला वाला स्टार्ट है, तो मैं यहाँ पे जो है यहीं से बनाना शुरू करूँगा। मतलब जो स्टार्टिंग पॉइंट रहेगा वही एक नंबर होगा, फिर उसके बाद वाला जो पार्ट बनाओगे वो दो नंबर हो जाएगा, जो उसके बाद बनाओगे वो तीन हो जाएगा, जो उसके बाद बनाओगे चार, जो उसके बाद बनाओगे वो पाँच हो जाएगा। मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। यहाँ से वायर सेलेक्ट करने का ये वाला पॉइंट है, और अभी मेरे को ऐसे ऐसे वाला बनाना है स्नेक वाइज, तो मैं ये कॉलम, कॉलम वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। और मैं यहाँ से बारह एलईडी छोड़ के तेरहवें से शुरू करता हूँ, और ये जो है चौबीस तक ले जाता हूँ, ठीक। तो ये देखो आप एक बार लेआउट, तो यहाँ से ये पोर्ट वन आ गया, पी वन यहाँ पे लिख के आ जाता है, ठीक है। और ये जो है ऐसे यहाँ से बारह बाई चौबीस का मैंने यहाँ तक प्रोग्राम बना दिया। तो ये जो अब हमारा पोर्ट होगा ये पहला वाला होगा। इसकी वायरिंग आपको वैसे ही करनी है जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो, ठीक है। मैं एक बार और दिखा देता हूँ, ये देखो इसकी भी वायरिंग ऐसे ही है, ठीक। अब उसके बाद दूसरा नंबर ये है, अगर मान लो दूसरा ये होता तो मैं प्रोग्राम जो है यहाँ वाले का बनाता, दूसरा अगर ये होता तो। अभी दूसरा इधर साइड वाला है, ये देखो आप, दूसरा पोर्ट ये वाला है, तो मैं यहाँ पे दूसरा पोर्ट बनाना शुरू करूँगा, ठीक है। तो अब मैं यहाँ से सेलेक्ट करता हूँ और चौबीस तक ले जाता हूँ, ठीक, ये हो गया। अब ये वायर ऐसा जुड़ा रहना चाहिए, आप इसके चक्कर में मत पड़ो कि ये जुड़ा क्यों है, ऐसे इसका कनेक्शन रहना चाहिए। और ये बारह बाई चौबीस ऊपर से ही है। मान लो आपका डेटा नीचे से स्टार्ट होता तो आप वायरिंग नीचे वाली करते, ठीक है, ऊपर से नहीं करना, नीचे से करना। जैसा आपकी वायरिंग है यहाँ पे एकदम ध्यान से देख लो, जैसी वायरिंग यहाँ पे है वैसे ही वायरिंग आपको प्रोग्राम बनाते समय करनी है, क्योंकि अगर इसको गलत करोगे तो आपका भी गलत हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये दूसरा नंबर हो गया। अब तीसरा नंबर देखो तो उसके बगल में है, तो उसके बगल वाले में भी मैं शुरू कर देता हूँ, ठीक है, बारह बाई चौबीस। इधर नीचे देखोगे तो लिख के आता है लंबाई चौड़ाई कितनी आप रख रहे हो, ठीक है। तो ये जो है बारह बाई चौबीस ये भी हो गया। अब उसके बाद एक दो तीन हो गए। अब चौथा नंबर कौन सा है ये देखना है, तो चौथा नंबर ये देखो इधर साइड से है ये वाला। अब इसकी वायरिंग देखो, ये वर्टिकल थी, ये हॉरिजॉन्टल है, तो वायरिंग हमको बदलनी है, ठीक है। और चौथा ये है, ये वाला नहीं है, तो अब हम चौथा इधर साइड बनाना शुरू करते हैं। पहले यहाँ से वायरिंग बदल लेते हैं और यहाँ पे इसको बारह बाई चौबीस करते हैं इसका भी, ठीक है। तो नीचे देखो आप, तो नीचे जो है हाइट विड्थ लिख के आता है, तो ये मैं बारह बाई चौबीस बना देता हूँ, ठीक है। अब ये यहाँ से ऐसे ऐसे शुरू हुआ जैसी वायरिंग उधर थी, ठीक। अब उसके बाद पांचवा वाला पोर्ट ये वाला है, तो मैं पांचवा वाला इधर साइड बना देता हूँ। तो इसमें जो है दो दो चार दो छः दो आठ दो दस दो बारह, इधर देखो तेरह नीचे लिखा भी आ रहा है, ठीक है। और यहाँ से मैं इधर साइड का शुरू करता हूँ, ये ये प्रोग्राम बन के तैयार हो गया, ठीक। अब ठीक है, ये प्रोग्राम बन गया। अब इस पे देखोगे आप तो यहाँ से ये पहला वाला पोर्ट हो गया, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया, ये वाला चौथा हो गया, ये वाला पांचवा हो गया, ठीक है। इसको मैं सेव कर देता हूँ। अब मेन चीज़ ये है इसका कि इसको जो है सेव ऐसे करना है, यहाँ पे फाइल पे जाना है और यहाँ सेव एज पे क्लिक करना है, ठीक है। और डेस्कटॉप पे आना है, नया मैं फोल्डर बना देता हूँ बारह इंटू चौबीस gate, ठीक है, टेस्ट। अब मैं इसको खोलता हूँ और यहाँ पे जो इसका नाम रखना है वो एकदम ध्यान से रखना है, आप यही नेम रखना है, gate ट्वेल्व, ठीक है, आपको फाइल का यही सेम टू सेम नाम रखना है जो मैंने अभी बताया आपको। कोई और नाम रखोगे इसका एस यू फाइल का तो आपका वो फिर नहीं चलेगा, सही नहीं चलेगा। ठीक है, अब इसको सेव कर देता हूँ मैं। ठीक है, सेव कैसे करना है, यहाँ फाइल पे आना है, ये जो लेआउट आपने बनाया है इसको सेव करना है, इसको कार्ड के अंदर डालना पड़ेगा। सेव एस पे जाना है और यहाँ पे ये देखो gate ट्वेल्व के नाम से मैंने सेव किया है। ठीक है, अभी मैं फिर से आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखो, तो इधर जो है gate ट्वेल्व के नाम से दिख रहा होगा। ठीक है, ये फाइल होनी बहुत ज़रूरी है, बिना इसके आपका प्रोग्राम नहीं चलेगा। ठीक, अब मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। ठीक है, अब यहाँ पे देखो तो अगर आपको चाहिए कि आपका व्यू जो है उस तरह से आए तो ये देखो ये gate का व्यू आ गया। अब मैं एक बार इसको कैंसिल कर देता हूँ और फिर से आपको ओपन करके दिखाता हूँ। ठीक है, तो लास्ट वाला सेव रहता है तो यहाँ पे आ जाएगा ऑटोमेटिक। ठीक, अब इसके अंदर जो भी प्रोग्राम आप चाहो वो प्रोग्राम जैसा भी आपको चाहिए, डिज़ाइन आपने जो पहले से बना के रखे हैं तो वो S W F file, toll file, A V I file, जो भी फाइल चाहो वो सारी फाइल इसके अंदर डाल सकते हो। थ्री डी वाले चाहो तो थ्री डी वाले डाल दो, इस तरह वाले चाहिए, ये देखो जो इस तरह वाले रहते हैं, बीच में दूसरा प्रोग्राम इधर साइड दूसरा दूसरा चाहिए रहता है तो वो वाले भी डाल सकते हो। जो भी आपको चाहिए उस तरह के प्रोग्राम आप डाल सकते हो। ठीक है, मैं इसको ओपन कर देता हूँ तो देखना वही प्रोग्राम इसके अंदर आ जाएगा। ये देखिए फाइल इंपोर्ट हो गया। ठीक है, पाँच हज़ार फ्रेम का फाइल है तो इसके अंदर देखोगे तो पूरी डिज़ाइन आ गई। ठीक है, मैं प्ले करके दिखा देता हूँ तो ये देखो जो डिज़ाइन है वो इधर दिख रहा है। ठीक है, तो इस हिसाब से आपके पास जो भी फाइल हो वो फाइल डाल सकते हो। ये सोलह बत्तीस की फाइल थी, मैंने बारह चौबीस के अंदर डाल दी है, इससे थोड़ा अलाइनमेंट गड़बड़ हो गया है। बाकी आपके पास जो भी डिज़ाइन हो वो डाल सकते हो। ठीक है, डिज़ाइन डालना काफ़ी आसान है। उसके बाद आपको यहाँ फाइल पे आना है और कंट्रोलर आउटपुट डाटा पे आना है और यहाँ से आपने जो अभी फोल्डर बनाया था उसी फोल्डर के अंदर डालना है। ठीक है, बारह चौबीस gate टेस्ट और यहाँ पे ओके कर देना है। तो देखोगे तो ये आउटपुट फाइल फिनिश्ड हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आना है और जो फाइल हमने बनाई थी ये देखो। अब क्या करना है, सेम वही प्रोसेस है, यहाँ पे न्यू पे जाना है, फोल्डर पे जाना है और यहाँ पे डाटा लिखना है और डाटा लिखने के बाद ये फाइल उठा के इसके अंदर डाल देनी है। ठीक है, H C x dot dat वाली फाइल इसके अंदर डाल दी, ये वाली फाइल बाहर ही रखनी है। ठीक है, अब ये जो फाइल है ये लेआउट बताती है कि आपने कनेक्शन कैसे किया हुआ है और ये जो है प्रोग्राम की फाइल है। ये दोनों फाइल उठा के कार्ड के अंदर डाल दो और कंट्रोलर के अंदर लगा दो, बस झमाझम चालू हो जाएगा। तो इतनी आसानी से आप जो है एलईडी बिल्ड वाले सारे कंट्रोलरों का प्रोग्राम बना सकते हो। ठीक है, आपको कोई दिक्कत आए, कोई परेशानी आए तो आपने कंट्रोलर हमसे ख़रीदा है तो आपकी पूरी जो है आपको प्रोग्राम चलाने की पूरी जवाबदारी हमारी है। ठीक है, तो आप हमसे प्रोग्राम बनवा सकते हो। अगर आपसे ये सारी चीज़ें करते नहीं आता, आपके पास कंप्यूटर लैपटॉप नहीं है तो आप हमसे प्रोग्राम बनवा भी सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आपको धन्यवाद।